गुल्टू सैटिंग गुल्टू यारी आउस्फुल है राज हमारी वस्ति करना काम हमारा ये मैं ये दुनिया सारी हम किसी से कम नहीं हम किसी से कम नहीं काड़ी किसी की धक्या खाए कोई बनेगा लीडर इतरा ना है काम किसी का कोई बनेगा हीरो पर पड़ने की बात जहां है वहां है सारे जीरो लेकिन अब ये मंत्र हमारा हम चुनेंगे राह सही हम किसी से कम नहीं हम किसी से कम नहीं रोज रोज अब जाके श्कूल समझ में आई अपनी भूल पढ़ लिक कर बन सकते हैं इस बगई आ पे हम भी फूल ह flips कम नहीं हे है Definition है तぉ मेरा फैसला रटल है तो मेरा फैसला भी कान खोल कर सुने आज के बाद उस लड़के का नाम भी अपनी जुबान पर लिया ना तो मेरा मुह देखेगी और नहीं आंटी जी ऐसी बात मुह से ना निकालो अब तो मुझे सिखाएगी नहीं वैसे आपका मुह है जर्सी मर्जी बात करो है ना मा मेरी भावनाओं को सबढ़ने की कोशिश तो करो और मेरी भावनाओं अरे नो महीनी कोक में रखा है मैंने तुझे मेरी मंता का तुझे कर जदा कर रही है मा में मेर्जु से बहुत प्यार करती हो है भगवान तुमें यह दिन दिखाने से पहले मुझे उठा की लिया भेन जी आप कैसी बाते करेंगे थोड़ा ठंडे दिमाग से काम लीजिए अब देखिए ना भेन जी इस लड़की ने तो हमें कहीं मुझे दिखाने के लाइक नहीं छोड़ा चुटकी के बाबुजी को जब से पता लगा है ला उन्होंने तो खाना पीना भी छोड़ दिया है मा अगर मेरी वज़े से बाबुजी और आपको इतना ही कर्ष्ट होता है तो मैं और विर्चु कहीं दूर चले जाएंगे चुटकी ऐसी बाते मत करो सब ठीक हो जाएगा मैं और मिस्टर पार्टम कर चौदी साप से बात करेंगे ठीक है अरे यह तो वह ऐसे नहीं काला तक था है जही से निकला सवा में लगागा हां लेकिन इसे नोटिस पोर्ड या सूचना पट कहते हैं इसका उपयोग आप लो आप लोग जो कुछ भी सीखते हैं वो इस पर लिख सके और आप लोगों को अब तो लिखना भी आता है सर साही मैं लिखू इस पर हां लिखू ना कि अ अब उनको तो लगता है इसमें क्यान सागर जी की चाल है असल में बोट उन्हेंने अपना उत्रा अधिकारी ढूनने के लिए लगवा है वो कैसे देख उन्हेंने कहा है न कि जो कोई भी सीसीवी सब्सक्राइब लिख जाएगा उसे को अपना सब कुस देदेंगे काई की नहीं यह तो कहा है हाँ तो बस अब यह सब लोग इस बोट पर जो कुछ ना आता है लिखेंगे और फिर क्यान सागर जी जो सब्सक्रा अ वो मुष्ण लगा ताम की दर तुर पास चिनाय सेट जिनके घर शीशे के हों वो दूसरों के घर पत्थर नहीं फेका करते है कभी अपनी गिरेवान में जाक के देखा है अरे काका ये क्या लिखा है यहां से पढ़ों कि पेड़ से उल्टा लेकर ये तर एक तांग बंगालमा तो दूसर कन्या कुमारी में पहुचाए दिये हो हमने कम से कम कोशिश तो करी आप लोग तो खड़े-खड़े बत्तिशी दिखाओ अब हम का का मालूम कि ये पर का ल पिर खो ठीक है ना सरसाहिल आप बिल्कुल जैसे पाने कितने मुझे से कितने में तक आता है और जो अच्छे-ची बातें आप सीखते हैं वह यह यहां लिख सकते हैं जैसे कर भला तो हो भला है अब आपकी समझ में आ इंकल ऐस्यस तो आमें स्कूल में भी भी होता है इस यह कोई स्कूल के बच्चों से कम थोड़ा ना है मैं सोच रहा था कि क्यों ना किसी ज्यादा मीठा खाने से मदुमे हो जाता यह लोपी तो में कैरा तो की हुआ है अच्प उन МУЗЫКА अंआ पी हुश्यार हो गया मेरे स्टूडेंट्स। खाक हुश्यार हो गया है यह बस इनी शिरारतों में दिमाग लगाते हैं और जानते हैं यह सब आप से मिली छूट का नतीजा है और मैं तो हमेशा कहती रहती हूँ कि इनने डिस्प्रीम में रहना चाहिए प्रहाई लिखाई का यह मतलब तो नहीं कि यह इस तरह से बुरा मजाग करें इसमें बुरा क्या है मैं तो कहता हूँ कि जिसने भी यह सब कुछ लिखा है काफी क्रियेटिव माइंड है उसका बस आप इनकी क्रियेटिविटी बढ़ाते रहिए मैं तो हमेशा कहती हूँ कि हमें इन्हें पढ़ना लिखना सिखाना है इन्हें किताबें पढ़ना सिखाना है ताकि यह ग्यान प्राप्त कर सकें दस लोगों में बैठकर कमिनिकेट कर सकें मैडम शिक्षित होने का मतलब होता है मानव का संपूर्ण विकास होना कोई गिंती सीख लेने से या अपना नाम लिखना सीख लेने से शिक्षित नहीं हो जाता अरे यह इन्होंने उर्दु कहां से सीखी यह मुफ्त के फर के नीचे नुकता नहीं लगा है करती हो तुम भी अरे आम बोलने चालने में हम उर्दु और अंग्रेजी के शब्दों का इस्तेमाल करते हैं और यह लोग अपढ़ना लिखना सीखें हैं तो कल तक जो यह बोलते थे आज लिखने की कोशिश कर रहे हैं बस वैसे एक बात तो माननी पड़ेगी कि आजकल यह बहुत कुछ सीख रहे हैं यह सब आलतू-फालतू की चीज़े सीख रहे हैं यह लोग यह सब मेरी धील का नाजायज फायदा उठा रहे हैं इन्हें टाइट करना होगा अरे छूत नहीं देंगे तो यह सीखेंगे कैसे इनकी क्रेटीटी कैसे बढ़ेगी इनके माइंड के विकास के लिए हमें इन्हें पढ़ाई लिखाई के साथ साथ इसे रोज मर्या के जिंदगी में भी प्रियो करने का मौका देना चाहिए अरे मौका दे दिया तो यह हरकतें करेंगे पढ़ाई लिखाई कुछ नहीं होगी अरे बहुत होश्यार हो गए हैं यह सब सीख जाएंगे देखनी रहें कितना तेज दिमार चलता है इन लोगों का नहीं नहीं हाथ उठाना तो दूर चुटकी के बाबुजी ने तो उसे आज तक कभी उची आवाज में भी कुछ नहीं कहा कल रात ही तो उन्होंने अपने हाथ से उसे खाना खिलाया था बड़ा लगाव था चौदरी साब को उससे अब लगाव तो हर किसी को ही है उससे वो है ही इतनी प्यारी पर आपको पता कब चला कि वो घर पर नहीं है आज सुबह जब चुटकी के बाबुजी दूद दूने गए ना तो देखा खूंटे की रसी खुली पड़ी थी नहीं ऐसा तो नहीं कि रात में कजरी की रसी खुली चूट गई हो आज तक तो ऐसा कभी नहीं हुआ अब मान लो कर रसी खुली रह भी गई हो तो पर कजरी जाती कहा यहीं तो समझ में नहीं आ रहा कि वो गई कहां कहीं वो खुत तो कहीं नहीं चलिए कैसे बाते कर रहे हो है हमने चुटकी और कजरी में तो आय तक कोई फर्क नहीं समझा वो इसी घर में तो पैदा हुई थी चाची आपको क्या लगता है कहीं कोई उसे उठाके थे तुम हीने गया कुछ भी हो पर हमारा तो बहुत नुकसान हो गया ना हमारी भैसों में वह सबसे अच्छी नसल की भैस थी शुच्छा दूद देती थी वह काम करते हैं हां किया नोटिस बोड में उसके गुम हो जाने की सूचना लिख देते हैं अगर किसी को भी उसके गुम हो जाने की जानकारी होगी तो वो ये नोटिस वोट पढ़के आपको उसके बाइर में बता देगा अब भया जैसा तुम ठीक समझो ना वैसा ही करो हां मैं तो कुछ भी नहीं सूझ रहा कि आप सभी को ये सूचित किया जाता है कि श्री राम सरन चौधरी की भैंस जिसका नाम कजरी है कि आज सुबह से नहीं मिल रही है देखने में वो अन्य भैसों जैसी ही है चाची घर में आसपास अब जगा ठीक से देख तो लिया है ना कहीं ऐसा नहों कि वो आसपास ही घूम रही हो हां सब जगां देख लिया अरे चौधरी साब तो सुबह से उसकी तलाश में भटक र कार्णी थोड़ी ना है वो सावली है चलो सावली ही लिख देते है रंग सावला है उसकी आखो का रंग कैसा था यह तो कभी ध्यान से नहीं देखा जहां तक याद पड़ता है काला ही है आखें बड़ी-बड़ी और काली है याद है गले में क्या पहने हुए है अब इस समय तो कुछ नहीं याद पड़ता पर कुछ ना कुछ तो पहने थी वो गले में गले में भी कुछ पहने हुए है जिस किसी को भी उसकी कोई जानकारी हो तो चौधरी साहब को बताने का कष्ट करें लीजे लिख दिया अब फिक्र मत कीजिए किसी ने किसी को वह मिल ही जाएगी भगवान तुमारा भला करें पतानी किस हाल में होगी भगवान करें जल्द से जल्द अपने घर वापिस आ जाए आँ चले हाई राम छुटकी नहीं यह क्या किया इतना गड़ा कदम उठा लिया कि शहर में पिक्चर देखने का मज़ा है कुछ और है यह डायलोग इधार तो यह डायलोग इधार पानी भी ऐसे बरसता है जैसे सचमच की बारी श्वरी हो अरिया हम सोच रहे हैं कि आपकी बार इलेक्शन में जीतने के बाद यहां सिटी गाउं में भी बिल्कुल शहर के सनीमा घर जैसा एक सनीमा घर खुलबाता है फिर तुमको कोई शिकायत नहीं रह जाएगी तुम्हें जब खुलवाना हो खुलवाना अभी तो सुरो क्या थासू पिक्चर थी सर और क्या एक्टिंग की थी नसीर भाई ने बिल्कुल अपने पाटेंकर सर साहब की तरह कबर तो मेरे बताने से पहले ही सबको पता चल रही है क्या छुटकी बाग गई ओए धीरे तो बोलो तो बात ही करना विकार है यह क्या हुआ क्यो हुआ कप हुआ पिंकी तुम्हें कैसे पता की छुटकी बाग दी अरे यह पिंकी है अगर तुने यह बता देगी तो इसके ह क्या फाइदा क्या है न मैंने अपने कानों से सुना है वो मैं घर से निकली रिस्ते में मैंने प्यार से टॉमी कुटे को सहलाया फिर मेरा पाउं पत्थर से जा लगा मैंने वह मां कहा और जब छोटी खुमाते हुए मैं इस वोट के पास कुछे अपने सारी पर्चे उसी डब्बे में रखी थी इसलिए तो मैं कहता हूं पिंकी के सिवा और चीजों में भी ध्यान लगाया करो चुपकर बात काई को जटकी वाट लगवा रहा है बस अब मैं जाओं भूमब करने वनना कल की तरह आज फिर ते युजे से डाट खाने तुबो शैतान हो गया है लगता तुझे ठीक करना ही पड़ेगा क्या पात करें लिए छुटकी भाग गई मैंने खुद सुना है पर चौधरी को तो अभी अपुनाटे टेम देखा था चौधरी की बेटी भागी है चौधरी नहीं क्या ये लोग भी चुटकी घर से भाग या तो चुम कर क्या बंदर कीत्रा चल रहा हुआ अंपना परक्र मेरे तो सिर में वह गया है क्या वई जो जाता है से हैं हैं है है सर जो तेरा चकराए या न दूख बंद जाए वह चुक बोग भीक कान देखो कितने लम्बे तू भाग याजे में तो रामु कबलाता रामु कबलाता हूं किसको बताूं किसको बताओं अपनी चुटकी है ना अप गर से बागए अपनी चुटकी है ना अप गर से बागए ज़िक है वह है कम चाची क्या हुआ कुछ पता चला क्या कहाँ पता चला सूब्यू अधर doors पिर्डे है आरोस्क कि कोई खबर ने मिली कि अभर करके तो कोई भी नहीं बागता हैना मतलब यह नहीं मैं तो यह कह रहा हूँ जिससे फिल्मों में होता है ना कोई चिप्थी छोड़ी होगा कि मा मुझे माफ कर देना बबुजी का ख्याल लगना मुझे ढूने की कोशिश मत करना वगर वगर अरे भ्रिया कोशिश ही कर सकने है शायद मिली जाए वैसे तो नूटिस बोल पे भी दूखी दिया है किसी ना किसी को दिख जाएगी उसे वापस ले आएगा कोई दूद्थ पीती बच्ची है जो कोई उसे पकड़ कर वापस ले आएगा ने चीक आप वापस ना भी लेकर आए पर चौधरी साब को खबर तो लग जाए रिख जाए गिए उसकी सलामती की जै तो बस इश्र से यही प्राठना है चाची इश्वर पर भरोसा रखो कजरी मिल जाएगी अभी बहुत दूर नहीं गई होगी मुंबई गई होगी अपिन शक्त लगा सकता है हमची मुंबई नग्री में हर रोज शैक्णों नोजवान हीरो रेन बनने का सपना लेकर घर से बाग कर जाते हैं आप मैं समझा, तुम भी मुमी बाग के गए तेने इडर बंदे, पर जब भीर तक के शोट ने भी तुम्हारों को चैंस ही नहीं मिला, तर लागे टेक्स चलाने चुटकी के बाबुजी ने शायद रिपोर्ट तो कर दी है, तु जाकर पुली स्टेशन में पता करना हम तो कुछ सोच ही नहीं पा रहे हैं, आप लोग बस सोचते रहे हैं क्या करना है, हम तो जा रहे हैं चौध राइन के पास अफसोच करने, एक अच्छे नेता की यही नि पचड़ी होगे थी, चौध रहें जी, सुनकर बड़ा अफसोस हुआ, हमें तो यकीन ही नहीं हो रहा है, वो कली तो हमें दिखी थी, कल ही तो हमने भी उसे आखरी बार देखा, छुटकी के बाबुजी ने जब उसे कल रात खाना दिया, उसके बाद तो उसे किसी ने भी नहीं देखा, चौधरी साब को तो उससे बड़ा लगाव था, अरे वो तो सुबह से ही बिना कुछ खाए पिये, उससे ढूंड रहे हैं, पानी तक नहीं गया हूं के मूं में, चाची मैं देखता हूँ, शायद पुलिस स्टेशन में कुछ पता चले, हाँ भया, जाओ क्या बताओं लोटन भया, सुबह से दोड़ भाग में कुछ सूजा ही नहीं, घर पर भी सबका बहुत बुरा हाल है, जब से मैंने सुना है, मेरे पाओं के नीचे से तो जैसे जमी नहीं खिसब गई, मैंने तो उसे बच्पन से बड़े होते देखा है ना, यादा भया, ज की तो भेन जैसे ही थी, मेरी बीट वो बेटी की तरह थी, बेटी की तरह क्या, बेटी जैसे ही थी, बोले तो सगी नहीं थी, गोर नहीं थी, सगी जैसे ही थी, सुटकी क्या चौधरायन की सगी बेटी नहीं थी, पैदा तो चौधरायन नहीं किया था, अब सगी थी या न वापिस आजाएगी बेटा प्यार तो हम भी बहुत करते थे उससे अगर जरा भी उसने हमारे प्यार के बारे में सोचा होता ना तो हमें छोड़ कर कहीं नहीं जाती मुझे तो लगता है कोई दुर्गतना हो गई होगी अरे नहीं आंटी जी घबराव बत कोई दुर्गतना नहीं होई होगी तीन बज़े की लास्ट ट्रेन पास कर चुकी है है हम अभी ग्रामंत्री जी को फोन किये देते हैं वह इलागे की सारी पुलिस को चौकर ना कर देंगे आखिर उसे ढूंडी लेंगे जब हम लोग उसे नहीं ढूल पाए तो पुलिस कहां से लाएगी यह अदमी बस नेता ही बन सकता है बोल बड़े और दर्शन छोड़े अब तो उपर वाले की मर्जी है हम तो सिर्फ कोशिशी कर सकते हैं देखते हैं अगर ना मिली तो फिर दूसरी तो लानी ही पड़ेगी कैसी बात कर रहे हो बहुजी ऐसा कहने से कहीं रिष्टे टूटते ह आँटी जी मिल गई मिल गई चाची अवा जल्दी चला मिल गई भगवान तेरा लाक लाक शुकर है तूने मेरी प्रातना सुन दी अरे पर मिली कहां वो बिर्जु है ना वूकर खेद मी थिया अच्छा अवा जल्दी चला चाची हाँ ठीक है चलो चलो मैं तो पहले ही जा बाते करना वैसे भी मेरे सुभाव में नहीं है हां तूने तो बिल्कुल बसंती की तरह बात कर दी कौन बसंती अरे वही शोले वाली है वालनी ये भिर्जु ने ठीक नहीं किया अपन तो मानगे अब आप क्या भोला लगता हो भिर्जु आज कल तो किसी का वरोसा ही नहीं सोचना चाहिए था नँन इतिहास कभा है कि जब-जब प्यार करने वालों के बीच जमाना दिवार बना है प्यार करने वालों ने सारी बेड़ियों को तोड़का ठैक भी आतीयास फेल आमेर-खान कयामत से कयमता को फहले चावला को लेक हागता ह। और फिर दिल फिल में माधरी दिक्षित को लेकर भागा है जब प्यार किया तो डर्ना क्या जब चुपकर नहीं तो अनारकली के तरह तुझे भी दिवार में चुमा जया जाएगा ओए होए तुम दोनों तो कई भी कभी भी शुरू हो जाते हो मेरा दिल तो ये सोच सोच के डूबा जा रहा है कि चौधरी साब अब चुटकी और बिर्जु का क्या हाल करेंगे करेंगे क्या दोनों की शादी करवाने का ओए होए क्या बात कर रहा है अगर चौधरी साब को चुटकी और बिर्जु की शादी करवानी होती तो छुटकी को भागने की क्या जरूरत थी बिर्जु तो दूसरी जातका है हम सब भारतवासी है और हमारी सिर्फ एक पैचान है इंसानियत हमें जात पात से उपर उठना चाहिए हम 14 आपको समझाएंगे वह हमारी बात जरूर मान जाएंगे अगर बिर्जु दूसरी जातक है तो क्या हुआ अरी बहुत चल रही यह कौन दुशी जातका है मैडम साहब कर जब हो गया वह अपनी चुटकी ना बिर्जु के सब घर से भाग गई थी क्या क्या कह रही हो बिंकी तो चुटकी घरशे भाग गई थी कब तो शुबासे थो रूदर चूडरम एक अभी तो कि और बिर्जू की शादी की बात करने वाली थी चुटकी ने घर से भाग कर अच्छा नहीं किया बात तो अब और भी बिगड़ गई है आप बिल्कुल ठीक कह रही है मैडम साब मैं भी यही सोच रहा हूं आमिर खान की पहली फिल्म कया मत से कया मत तक में भी आमिर खान और सब्सक्राइब घुटने देखा उसे भी बता दे वह सुपा से हमारे साथ परेशान हो रहा था क्या हुआ बहुजी मिल गई है चौदरी साहब कहा है हाँ भया मिल गई अब जाकर जान में जान आई है चुटकी के बाबुजी उसे घर ले गए है बहन जी आपको बहुत पर और भाबुजी सारे रास्ते बड़े प्यार जर से गन्ना किलाते हुए ले गए है ऐसे प्यार करते रहे रहना फिर भाग जाएगे कांग इसका अहीं है मेरी बेटी छुटकी जुटकी माबबुजी आपको बुला रहे है ओहो, मैं तो बातों में ही लगी रहा गई, मैं आप सब की बहुत आभारी हूँ, ऐसे समय में आप सबने बहुत साथ दिया, चल बेटा चुटकी, हम भी चले ये क्या घरबर है, आप लोग तो कह रहे थे कि चुटकी भागे थी मैडम जी, जहां तक अपन को मालू मैं भागी तो छुटकी थी, लेकिन लगता लफ़ा कुछ और ही है, मुझे तो ये डबल रोल का चक्कर लगता, जो छुटकी भागी थी, वो भागने वाले चुटकी थी, और जो छुटकी मिली थी, वो भागने वाले चुटकी नहीं थी, लेए सूबाने थेखें वो कुन हुआ था और और कौन मिला सर जी मैं समझाता हूं कल रात तक चुटकी घर पर ही थी और राम सरें चौधरी जी ने खुद उसे खाना भी खिलाया था पर जब सुबा देखा तो वह घर से गायब थी और सारे दिन दूनने के बाद बिल्चू गया मिली है लेकिन चौधराइन तो अभी कह रही थी कि उसकी भैस कजरी मिली है यही ना इसका मतलब यह है कि छुटकी नहीं कजरी खोई थी पर सर साफ चौधराइन आएंटी भी तो सुबे से छुटकी के गायब होने की बात कर रही थी पर पसानी है बचानक क्यों पलट गई है और चौधराइन यह मान कर चल रही थी कि तुम उसकी भैस कजरी के बारे में बात कर रहे हो लेकिन मैडम साहब हम लोगों के साथ साथ आपको भी तो ऐसा लगा अब वो कुछ इत्फाक ऐसा हुआ कि ना ही हमें बता चला कि जो गायब होई थी वो चुटकी नहीं कजरी थी और चुटकी घर से भाग गी थी मादम उसमें आप उनका भी कोई मिश्टेक नहीं है वो तो पिंकी ने आप उनको बताया था और पिंकी ने बताया था कि उसने खुझी यह सब कुछ सुना है ओ होई तो मैं के जूट बोल रही हूँ मैं तो अभी भी यह कह रही हूँ कि मैंने खुद अपने कान में से सुना है कहां सुली तुमने यह बात वह सुबह मैं घर से निकली अगर उन्होंने तो नोटिस बोड़ पर भी लिखा था कहां लिखा है यह रहा तुमने इससे पढ़ा था ओय होई अब महीं तो मात खा गई पढ़ना ही तो नहीं आता और पड़े बगएर आधिया दूरी बाते सुनकर तुमने इतने नाजुक मामले पर बाते बनाना शुरू कर दिया पर मैडम साहब वो उस दिन छुटकिया और उसकी मा के बीज बात चल रही थी न मेरे को लगा चौदराइन आंटी अज उसी के बारे में बात कर रही है और आज तुम लोगों के ना पढ़ पाने की वज़ा से कितना बड़ा अनर्थ हो जाता हमें माप कर दीजिये मैं लगा ऐसे नहीं तुम लोगों की सजा है कि तुम सब लोग हिंदी वर्ड माला साब बार लिखकर लाओगे लोट के बुद्धू घर को आए हम किती से कम नहीं सुर्टू सैटिंग वाला फंड़ा बदल गया है अनपड़ नहीं रहेंगे यारो हमने सोच लिया है भूम गया है भेजा अपना सब तुछ पढ़ जाएंगे हिंदी एंगले सुर्टू जर्मन सब में पत्याएंगे करना अनपड़ अब नहीं हमको कोई कम नहीं हम की सी से कम नहीं हम की सी से कम नहीं हम की सी से कम नहीं